हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी वेज मोमोज की रेसिपी। आज मैं आपको सिखाऊंगी Kanpur style tawa fry momos और स्टीम मोमोज। ये मोमोज बाहर से बहुत ही सॉफ्ट और अंदर से बहुत ही जूसी है। इसको आप एंजॉय करें लाल चटनी के साथ, जो मैं आज आपको बनाना सिखाऊंगी। एक वीडियो में आप तीन रेसिपी सीखेंगे। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। एक बाउल में दो कप मैदा लेंगे। आप नाप के लिए घर का कोई भी कटोरी ले सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। डो बनाने के लिए गुनगुना पानी ले लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और डो बना लेंगे। गुनगुना पानी से डो बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा मोमोज बन के तैयार होगा। और डो ज़्यादा टाइट नहीं बनाना है, मीडियम डो बना के तैयार करना है, जिस तरह का पूड़ी का डो रहता है। और अच्छे से मसलते हुए डो बना के तैयार करेंगे तो अच्छा सॉफ्ट डो बनेगा। लास्ट में एक चम्मच ऑयल डाल के मसलते हुए अच्छे से गूंद लेंगे। ये हमारा डो बन के तैयार हो गया। इस तरह के डो बना के तैयार करना है। अब इसको ढक के पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक फिलिंग बना लेंगे। फिलिंग बनाने के लिए कढ़ाई गरम कर लेंगे और इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। फ्राई करके फिलिंग बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी मोमोज बनेगा। कई लोग बिना फ्राई किए हुए भी बनाते हैं, तो ये आपका चॉइस है। यहाँ दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च डाल लेंगे, एक इंच चॉप किया हुआ अदरक डालेंगे और दस बारह कली चॉप किया हुआ लहसुन डाल लेंगे और सबको कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अब यहाँ डाल लेंगे चॉप किया हुआ पत्ता गोभी, ये लगभग दो कप है और मैं कद्दूकस करके ले ली हूँ। इसको भी आधा मिनट भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है। अब डाल लेंगे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज, एक कप है, एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक मीडियम साइज के चॉप किया हुआ गाजर और सबको मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है। सब्जी भूनते हुए दो मिनट हो गया। अब डाल लेंगे आधा छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और सबको मिक्स कर लेंगे और एक मिनट भून लेंगे ताकि मसाले का कच्चापन दूर हो जाए। और गैस ऑफ कर लेंगे और एक बाउल में निकाल लेंगे। आटा को भी पंद्रह बीस मिनट हो गया है, आटा भी सेट हो गया है। आटा को मसलते हुए अच्छे से गूंद लेंगे और सॉफ्ट कर लेंगे। अच्छे से आटा गूंदेंगे तो ऊपर का लेयर अच्छा बनेगा। आटा गूंद के तैयार हो गया है। अब छोटा छोटा लोई तोड़ लेंगे। इस तरह से लोई तोड़ के तैयार कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं, इतना छोटा छोटा लोई तोड़ के तैयार करना है। और थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और पूरी बेल लेंगे।
पतला पूरी बनाना है इस तरह से, और किनारों को इस तरह से और पतला कर लेंगे जैसे मैं बेल रही हूँ। चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा पतला कर लेंगे पूरी को। ये पूरी बनके तैयार हो गया। चारों तरफ पानी लगा लेंगे और फिलिंग्स भरेंगे, और फिलिंग ज़्यादा ही भरेंगे तभी मोमोज अच्छा लगेगा। अब इस तरह से किनारों को उठाएंगे और प्लेट बनाते जाएंगे। आप देख सकते हैं एक दूसरे में प्लेट को चिपकाते जाएंगे। शुरू में थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो आसानी से बन जाएगा। और इस तरह से मोड़ते हुए सारी प्लेट बना लेना है और हथेली पर लेकर के गोल गोल घुमाते हुए इसको बंद कर लेना है। इस तरह से ऊपर के पार्ट को इसी में दबा देंगे। एक मोमोज बनके तैयार हो गया, आप देख सकते हैं। एक और बता देती हूँ। इस तरह से किनारे को उठाएंगे और प्लेट बनाते जाएंगे और प्लेट को एक दूसरे में चिपकाते जाएंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से घुमाते हुए सारे प्लेट बना लेंगे और इसको भी हथेली पर गोल गोल घुमा के बंद कर लेंगे और ऊपर के पार्ट को दबा देंगे। और दूसरा मोमोज भी बनके तैयार हो गया। अब दूसरा डिज़ाइन देख लेते हैं। इसमें भी फिलिंग्स भरेंगे और किनारों में पानी लगाएंगे। मैं पानी लगा ली हूँ और पूरी को एक तरफ से उठाएंगे और एक दूसरे में चिपका लेंगे और इस तरह से एक किनारे को दूसरे किनारे से चिपका लेंगे। आप देख सकते हैं एक डिज़ाइन बन गया। आप कई तरह का डिज़ाइन बना सकते हैं। दूसरा भी इसी तरह बना लेंगे। अब तीसरा डिज़ाइन देख लेते हैं। एक पूरी लेंगे, उसमें भी फिलिंग्स भरेंगे और किनारों को उठाएंगे और प्लेट बनाते जाएंगे। इस तरह से चार या पांच प्लेट बनाना है और दोनों किनारों को एक दूसरे में इस तरह चिपका देंगे। आप देख सकते हैं। और ये तीसरा डिज़ाइन बनके तैयार हो गया। एक और बना के बता देती हूँ। एक दो बार बनाएंगे तो आप इजीली बना पाएंगे। फिर पूरी को उठाएंगे और इसमें भी प्लेट डालेंगे, एक प्लेट और ये दूसरा प्लेट, ये तीसरा प्लेट और ये चौथा प्लेट और ये पांचवा प्लेट। और फिलिंग्स को दबाते हुए दोनों किनारों को इस तरह चिपका लेंगे। आप देख सकते हैं। ये डिज़ाइन tawa fry momos बनाने के लिए बनाते हैं या स्टीम करने के लिए भी बना सकते हैं। इसी तरह सारे मोमोज बना के तैयार कर लेंगे। स्टीम करने के लिए इस तरह के छन्नी ले लेंगे और उसको तेल से ग्रीस कर लेंगे, या आप इडली का बर्तन भी ले सकते हैं, उसमें भी स्टीम कर सकते हैं। एक बर्तन में पानी बॉयल कर ली हूँ और उस पर ग्रीस किया हुआ बर्तन रख लेंगे और थोड़ा थोड़ा दूरी पे मोमोज रखेंगे और चिपका के नहीं रखेंगे क्योंकि स्टीम होने के बाद और बड़ा हो जाएगा। और ढक करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए स्टीम करेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। स्टीम हो रहा है तब तक तवा फ्राई करने के लिए मोमोज भी बना लेते हैं। पंद्रह से बीस मिनट हो गया है, मोमोज स्टीम हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से स्टीम हुआ है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी में तवा फ्राई करने के लिए मोमोज स्टीम कर लेंगे। इसको सात से आठ मिनट ही स्टीम करना है, ज़्यादा स्टीम नहीं करना है। या आप बिना स्टीम किए डायरेक्ट भी तवा फ्राई कर सकते हैं। ढक करके स्टीम कर लेंगे और फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। अब चटनी बना लेते हैं। दो बड़ा साइज के टमाटर को बॉईल करके छिलका हटा ली हूँ और सात आठ लाल मिर्च को बॉईल करके ले ली हूँ। लाल मिर्च को गर्म पानी में चार पाँच घंटा भिगा करके भी ले सकते हैं। मैं दोनों को बॉईल कर ली हूँ। और अब डाल लेंगे एक चम्मच सोया सॉस, स्वाद के अनुसार नमक, आठ दस कली लहसुन और एक इंच अदरक और ढक्कन लगा करके ग्राइंड कर लेंगे। ये चटनी पीस के तैयार हो गया। आप देख सकते हैं इस तरह के चटनी पीस करके तैयार करना है। बिल्कुल फाइन पेस्ट बन गया है। चटनी को पकाने के लिए पैन गरम कर लेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे और चटनी बना के रखे हैं उसको डाल लेंगे और सीधा चटनी डालेंगे, जीरा या राई नहीं डालना है। जार में भी पानी डाल करके चटनी में ही डाल लेंगे और आधा छोटी चम्मच चीनी डाल लेंगे सारी चीज़ों को बैलेंस करने के लिए और मिक्स कर लेंगे। और चटनी को ज़्यादा नहीं पकाना है, एक उबाल आने तक ही पकाना है। आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल लेंगे, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो नहीं भी डाल सकते हैं। और चटनी में मिक्स कर लेंगे। चटनी में भी एक उबाल आ गया है और गैस को ऑफ कर लेंगे और चटनी बनके रेडी हो गया है। सात से आठ मिनट हो गया, मोमोज भी स्टीम हो गया है, देख लेते हैं। अब तवा गरम करेंगे और उसमें तेल डालेंगे और tawa fry momos बना लेंगे और एक एक करके मोमोज डालेंगे और एक साइड से पकने देंगे। एक तरफ से गोल्डन कलर हो गया है, इसको पलट लेते हैं। इसी तरह पलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे गोल्डन कलर होने तक। ये tawa fry momos भी बहुत टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी पसंद आएगा। अच्छे से फ्राई हो गया है, प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह सारे मोमोज तल लेंगे। मोमोज बन के रेडी हो गया। इसको चटनी के साथ सर्व कर लेते हैं और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड और फैमिली में शेयर करें। ये हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।